हेलो फ्रेंज, वेलकम टू गार्डन टिप्स, आज हम लोग इस वीडियो में खाली स्टैंड्स के बारे में ही बात करेंगे और मैं आपको अपने भी कुछ दिखाऊंगी स्टैंड्स और इनके एडवांटेज़ भी बताऊंगी कि प्राइसिंग भी जो बाजार में नर्सरी में अवेलेबल हैं वो विक प्राइस टैंग बताऊंगी कि कितने के मिल जाते हैं यह देखें यह एक स्टैंड है हम लोग के घर में जो दो एक साथ रखे वें और इसमें एबाउट 40-50 छोटे-छोटे पॉट्स हैं और नीचे से ग्राउंड क्लियरेंस है तो cleaning बहुत easy है और बहुत सारे pots accommodated है यह एक single stand है जिसमें एक tall plant लगा है जो trail करता है तो इसकी वजह से यह tall stand बहुत ही required था यह एक जो single stand होता है यह indoor plants के लिए बहुत अच्छा रहता है यह एक vertical stand है छोटा सा जिसमें 5-6 गंणे कोलिय तो इक साथ लगे वे हैं तो space भी save होती है, अब हम लोग देखते हैं कि ये वाला stand मैंने tailor made था, मैंने order किया था fabricator को और उसने बना के दिया था, ये थोड़ा महंगा पड़ा था, मगर ये थोड़ा length में लंबा है, और इसमें भी बहुत सारे pots accommodated है, तो ये stands बहुत essential है, आपके terrace के लिए, gardens के लिए, balconies में भी बहुत effective है, छोटी space में आप बहुत सारे plants रख सकते हैं, और neat रह सकता है आपका garden, balcony या terrace, तो आएए चलिए, हम लोग आगे चलते हैं, देखते हैं, with prices, कैसे कैसे stands ready made available है, nurseries में या market में, आज मैं गुरगाओं की एक nursery में आई भी हूँ, और यहाँ पर बहुत ही बढ़िया stand, और बहुत reasonable rate पे मिल रहे हैं, तो मैं आपको पूरा detail बताऊंगी, यह stands कितने rate में हैं, और किस type के हैं, देखिए एक तो है, जिसमें double है, two steps है, एक step ये वाला है, और एक ये है, और यह बहुत helpful होता है, एरिया अपना घर clean रखने के लिए बहुत help होती है इससे, और plant के drainage में भी बहुत help होती है, तो neatness भी रहती है, ज़्यादा plants accommodate हो जाते हैं, और बहुत reasonably price है, तो ज़्यादा expensive भी नहीं पड़ता, तो बहुत सारे advantages हैं, चल यह शुरू करते हैं, देखते हैं, यह कितने का है सबसे पहला वाला जो यह double step वाला है, यह 700 रुपीज का है, और यह बहुत reasonable है, बहुत ही बढ़िया है, तीन feet के करीब होगी, धाई तीन feet के करीब होगी, और यह height में भी बहुत जागा नहीं है, तो दो steps में आप रख सकते हैं, और यह painted है, आप दुबारा भी इसको paint करा स सकते हैं, और ऐसे ही एक यह stand है, जो कि single layer में है, single layer मतलब कि इसमें कोई steps नहीं है, यह है 300 रुपे का, और यह भी बहुत बढ़िया है, खाली plants को एक ही अगर layer में रखना चाहते है, step में, तो यह बहुत ही बढ़िया option है, एक और दिखाती हूँ, जिसमें 3 layers है, यह देखे कितीन हैं इसमें steps, एक step यह, एक यह और एक यह, और यह है 950 रुपीज का, यह भी बहुत बढ़िया है, देखे कितने सारे गमले इसमें accommodated है, और नीचे ground clearance भी है इसमें, तो यह 950 रुपीज का है, इसके अलावा, यह देखे, यह stand है vertical, यह है 700 का है यह भी, और यह भी 700 का ही है, तो यह दोनों option है, यह थोड़ा फरक है, इसमें यह container सा बना हुआ है, और यह इसमें खली simple वो है, तो यह कुछ stands है, इसके अलावा मैं दिखाती हूँ stand, यह single stands है, यह single stand है, और यह बहुत अच्छे रहते हैं अगर आपने घर के अंदर कुछ pots रखने तो उसके लिए यह बहुत बढ़िया है, 200 रुपीज एच है, और बहुत ही बढ़िया stand है यह, तो आपको कहीं जाने की जर्वत नहीं है, यह nursery में आपको plants भी मिल जाएंगे, और साथ में आपको यह stands भी मिल जाएंगे, I hope आपको यह वीडियो stand का बहुत अच्छा लगा, अगर अच्छा लगा तो जरूर लाइक करिये, और मेरा चैनल subscribe, thank you